नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं जो एचएससी का सीईटी का टेस्ट है, उसके अंदर नर्सिंग वालों की क्या इंपॉर्टेंस है, क्या वो फॉर्म ज़रूरी है, ये सब चीज़ें इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो सबसे पहले आप लोगों को बता दूं कि इसके अंदर एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होने वाला है ग्रुप सी और डी के लिए। अगर आप लोग डी के लिए अप्लाई करोगे तो उसके अंदर आपको इस टेस्ट के जो नंबर आए हैं उसके बेस पे आप लोगों को जो नौकरी है वो मिल जाएगी। और सी के लिए आप लोगों को ये पहले टेस्ट क्वालिफाई करना होगा, उसके बाद जो अदर टेस्ट होगा उसके दोबारा टेस्ट होगा एक और, इसके अगर इसमें क्वालिफाई कर जाते हो तो उसके अंदर जो दोबारा टेस्ट होगा उसको क्लियर करना पड़ेगा। सी के लिए दो टेस्ट होंगे और डी के लिए सिर्फ यही एक टेस्ट है, ठीक है। अब बात करें हम, ये फॉर्म स्टार्ट हो गए थे बारह जनवरी से और इसकी लास्ट डेट है इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस। इससे पहले पहले आप लोगों को फॉर्म अप्लाई कर लेना है, ठीक है। और जो इसकी डेट है वो एक्सटेंड भी हो सकती है, बाकी अभी कोई नोटिस नहीं आया डेट एक्सटेंड का होने के चांसेस हैं, अगर होती है तो मैं आप लोगों को बता दूंगा। बाकी अभी साइट प्रॉपर वर्क कर रही है तो अपना जो फॉर्म है इस डेट से पहले पहले ही अप्लाई कर लो। इसका जो एग्ज़ाम होना है वो जून दो हज़ार इक्कीस एक्सपेक्टेड बता रखा है, जून जुलाई के अंदर हो सकता है एग्ज़ाम। बाकी जो, जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी आप लोगों को बता दूंगा। और जो इसके सिलेबस के रिगार्डिंग इस वीडियो के अंदर आगे डिस्कस करने वाले हैं, कितना क्या नंबर का कुछ आने वाला है, ठीक है। और इसके बाद जो फीस है वो जनरल ई डब्ल्यू एस की पाँच सौ है, एस सी बी सी की ढाई सौ रुपये आप लोगों की फ़ीस रहने वाली है। इसके बाद क्वालिफिकेशन टेंथ और प्लस टू बेसिस पे ये फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है। अगर आप लोगों ने जी एन एम कर रखी है तो वहाँ पे डिप्लोमा के अंदर अपनी जी एन एम की क्वालिफिकेशन डाल सकते हो। और अगर आप लोगों ने बी एस सी Nursing कर कर रखी है तो ग्रेजुएशन के अंदर अपनी जो डिटेल है वो डाल सकते हो वहाँ पे, ठीक है। इसके बाद अठारह से बयालीस एज तक आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अगर आप किसी reservation category S C B C, B C A, B C B के अंदर बिलोंग करते हो तो आप लोगों को फोर्टी सेवन एज तक रिलैक्सेशन मिल जाएगा और फीमेल के लिए भी फोर्टी सेवन है, ठीक है। इसके बाद ये जो Vacancy है ग्रुप सी और ग्रुप डी के लिए रहने वाली है यूनिवर्सिटी के अंदर, यानी कि अपने जो नर्सिंग फील्ड की हम बात करें तो Rohtak pgi की जो Vacancy है वो भी ग्रुप सी staff nurse आता है उसके अंडर में, तो आप लोगों को ये टेस्ट क्लियर करना होगा, उसके बाद वो एग्ज़ाम दे सकते हो। उससे पहले आप लोगों को ये जो सीईटी का टेस्ट है ये क्लियर करना पड़ेगा। उसके बाद जो Rohtak pgi की Vacancy आएगी उसके अंदर आप क्वालिफाई माने जाओगे, एलिजिबल माने जाओगे। जो इसकी वैलिड रजिस्ट्रेशन टाइम है वो थ्री ईयर रहेगा, यानी कि आपने एक बार ये टेस्ट क्वालिफाई कर दिया तो आप उसकी वैलिडिटी तीन साल तक रहेगी, तीन साल तक आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हो।
और मान लो अगर आप लोगों ने वो टेस्ट क्लियर नहीं किया इस साल तो 2022 में आप दोबारा अप्लाई कर सकते हो, दोबारा टेस्ट दे सकते हो, ठीक है। अगर फिर भी क्लियर नहीं होता तो अगले साल फिर, मतलब यानी कि हर साल ये एग्जाम होने वाला है। अगर एक बार क्लियर कर दिया तो आप लोगों को 3 साल तक वो वैलिड रहेगा। और यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसीजर बता रखा है, सीईटी टेस्ट होगा ग्रुप सी के लिए और स्क्रीनिंग टेस्ट आगे जो दोबारा होगा, और ग्रुप डी के लिए सिर्फ ये एक टेस्ट है। इसी बेस पे आप लोगों को, आप लोगों को नौकरी मिल जाएगी नंबर के बेस पे, ठीक है। अब बात करें जो डॉक्यूमेंट है, एक तो आपको फैमिली आईडी होनी चाहिए, ट्रिपल पी परिवार पहचान पत्र जो आप लोगों के अभी बन रहे हैं वो कंपलसरी इसके अंदर वो होगा तभी फॉर्म भर जाएगा। टेंथ होनी चाहिए, प्लस टू होनी चाहिए, और under graduate, post graduate, DMC, caste certificate, ये सब चीज़ें आप लोगों को देख लेना। जो भी आप लोग इसके अंदर जो भी डॉक्यूमेंट लगाना चाहते हो वो लगा सकते हो, ठीक है। अगर और भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इस नंबर पे आप लोगों को कॉल कर सकते हो। आगे मैं आप लोगों को बताऊंगा। आगे हम कुछ डिटेल के अंदर बात करें तो हरियाणा सीईटी स्कोर कितने दिन तक मान्य होगा। हरियाणा सीईटी प्राप्त स्कोर परसेंटाइल 3 साल तक मान्य होगा, यानी कि आप अपने सीईटी स्कोर के आधार पर 3 साल के अंदर होने वाले विज्ञप्ति पदों पर आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप क्वालिफाई करते हो तो 3 साल तक वैलिड होगा। हरियाणा सीईटी परीक्षा कितनी बार दे सकते हैं? हरियाणा सीईटी एक बार पंजीकरण HSSC CET रजिस्ट्रेशन करने के बाद सभी को अपना यूनिक नंबर मिल जाएगा। आप जितनी बार भी चाहे सीईटी परीक्षा दे सकते हो, अपने स्कोर को बढ़ा सकते हैं, यानी कि साल में एक बार तो दे सकते हो। अगर क्लियर कर देते हो तो दोबारा भी दे सकते हो, दे के उस जो अपने नंबर आ रखे उसको बढ़ा सकते हो। आगे हम बात करें हरियाणा सीईटी के बाद भर्ती कैसे होगी। जब भी हरियाणा कर्मचारी आयोग एचएससी ग्रुप सी व डी के पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू करेगा तब आयोग सीईटी स्कोर के आधार पर पात्र उम्मीदवारों को सूचित करेगा, ठीक है। जैसे भी ये क्लियर करने के बाद आप लोगों को जैसे कोई भी एडवर्टाइजमेंट आएगी आप लोगों को बता देंगे। यह आयोग तय करेगा कि सीईटी किसको आधार पर चयन करना है या टेस्ट लेना है। ग्रुप डी के पदों के लिए सीईटी का स्कोर के आधार पर भर्ती कर दी जाएगी, जबकि ग्रुप सी के लिए फिर एक टेस्ट होगा। अगर सी की कोई Vacancy आती है तो क्लियर करने के बाद आप लोगों का एक और टेस्ट होगा, ठीक है। और डी के अंदर जो सीईटी का स्कोर आप लोगों का रहना, परसेंटाइल आप लोगों की रहने वाली, उसके बेस पर आप लोगों को नौकरी मिल जाएगी। अधिकतम 50 पदों तक Vacancy के लिए आयोग कुल पदों को 5 गुना व 50 से अधिक पदों के लिए भर्ती व 3 गुना उम्मीदवारों को कैटेगरी अनुसार सीईटी स्कोर परसेंटाइल के आधार पर बुलाएगा। अगर कट ऑफ पर एक से ज़्यादा उम्मीदवार पात्र होंगे तो उन्हें भी बुलाया जाएगा। इसके बाद सामाजिक व आर्थिक अनुभव के लिए ग्रुप सी में अधिकतम 5 नंबर व ग्रुप डी में अधिकतम 10 नंबर दिए जाएंगे। सीधे ही आपको सीईटी स्कोर में जोड़ दिए जाएंगे। जैसे आपके जो सोशल सोशियो इकोनॉमिक के नंबर है वो डी के अंदर 10 नंबर जुड़ेंगे और सी के अंदर 5 नंबर आप लोगों के जुड़ने वाले हैं मैक्सिमम।
सीईटी के स्कोर वेबसाइट पर डालें जिसके पारदर्शिता बनी ही वह उम्मीदवार चेक कर सके कि उनके नंबर ठीक लगे या नहीं लगे। अगर कुछ आपत्ति हो तो कंप्लेंट की जा सकेगी। ठीक है, इसके अंदर आगे हम बात करें, यह पंजीकरण परिवार पहचान पत्र के साथ जुड़ेगा, सभी जानकारी वहाँ से ली जाएगी। यानी कि जो ट्रिपल पी कार्ड आप लोगों का वो बनेगा, उससे आप लोगों की जो डिटेल है वो उठाई जाएगी, जैसे कि आपका नाम, फादर नेम और जो भी आपकी कैटेगरी वगैरह सब, इनकम वगैरह सब वहाँ से उठा लेंगे ये दोस्त। ठीक है, जो डाटा है। उम्मीदवार कभी भी अपनी शैक्षिक योग्यता व अनुभव संबंधित जानकारी पोर्टल पर अपडेट कर सकेंगे। यानी कि अभी आप लोग बारहवीं पास हो, उसके बाद अगर एक साल बाद आपकी ग्रेजुएशन होने वाली है तो एक साल के बाद आप लोग उसके अंदर अपडेट कर सकते हो कि मेरी ग्रेजुएशन हो गई है। हरियाणा सीईटी के लिए योग्यता, इस साल दसवीं बारहवीं की परीक्षा में बैठने वाले छात्र भी हरियाणा HSSC CET 2021 के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। हरियाणा सीईटी परीक्षा के लिए योग्यता इस प्रकार होगी। सीईटी के लिए उम्र की योग्यता पहले के हिसाब से रहेगी, वह कैटेगरी के हिसाब से उम्र में छूट मान्य होगी। जनरल कैटेगरी 42 और S C B C E S M E W S female 47। शैक्षिक योग्यता ग्रुप डी के लिए टेंथ और ग्रुप सी के लिए ट्वेल्थ और ग्रेजुएट, यानी कि डिप्लोमा भी आप अगर जी एन एम में तो लगा सकते हो, और बी एस सी वाले, बी एस सी Nursing वाले ग्रेजुएशन के अंदर अपनी डिटेल डाल देना, I T वगैरह वो सब चीज़ें इसके अंदर ऑप्शन दे रखे हैं, वो अपनी अपनी डिटेल डाल देना। हरियाणा सीईटी आवेदन फीस कितनी होगी? S C B C E W S category के लिए पंजीकरण फीस ढाई सौ रुपये व अन्य कैटेगरी के लिए पाँच सौ रुपये होगी। यानी कैटेगरी जितनी भी है उनकी दो सौ पचास रुपये फीस रहने वाली है, और जो जनरल कैटेगरी है उनकी पाँच सौ रुपये, जो कि सिर्फ एक सीईटी परीक्षा के लिए होगी, सिर्फ सीईटी के लिए होगी। ठीक है, दोबारा सीईटी परीक्षा के लिए उम्मीदवार को दोबारा फीस देनी होगी, यानी कि नेक्स्ट ईयर जब ये सीईटी दोबारा होगा तो उसके लिए अलग से फीस दोबारा देनी पड़ेगी। एक बार पंजीकरण करने के बाद उम्मीदवार कितने भी पदों के लिए आवेदन कर सकता है। यदि इसके अंदर पंजीकरण कर लिया उसके बाद आवेदन कितने भी पदों पर आप लोग कर सकते हो। ठीक है, अब हम आगे बात करें जो Haryana CET syllabus exam pattern है वो किस बेस पे रहने वाला है। General awareness, reasoning, math, science, computer, English, Hindi, ये सब सब चीज़ें सत्तर नंबर की आएंगी। ठीक है, सत्तर क्वेश्चन आएंगे, सत्तर नंबर। हरियाणा जी के तीस नंबर की आएगी। ठीक है, टोटल हंड्रेड यानी कि सौ नंबर का ये रहने वाला है आप लोगों का। इसके अंदर जैसे अब बात करें, जैसे कि बोलेंगे कि Nursing वाले, तो सीईटी के अंदर Nursing वगैरह कुछ नहीं होगा, इसके अंदर सिर्फ यही पैटर्न आएगा। ठीक है, और जो भी है इस बेस पे आप लोगों को तैयारी करनी होगी। Nursing की अभी कोई आवश्यकता नहीं है तैयारी करने के लिए, बस साथ साथ में कर सकते हो। बाकी अभी इस इन चीज़ों के लिए अपनी तैयारी है वो इस चीज़ पर फोकस कर ले।
इसके बाद जो आप लोगों को मैंने बता दी थी जो स्टार्ट डेट है, ये लास्ट डेट है मार्च इकतीस दो हज़ार इक्कीस। लास्ट डेट का वेट मत करो, अभी फॉर्म अप्लाई कर दो, अभी दिन कुछ दिन बाकी हैं, ठीक है। और डेट एक्सटेंड हो सकती है, बाकी अभी साइट भी प्रॉपर वर्क कर रही है तो अपना फॉर्म अभी डाल लो, ठीक है। Haryana CET exam date June July दो हज़ार इक्कीस टेंटेटिव बता रखी है, यानी कि दो जून जुलाई के अंदर ये एग्जाम हो सकता है, मान के चलो जुलाई के अंदर भी हो जाएगा, तो उस बेस पे अपनी तैयारी वो कर लो, ठीक है। आगे हम आप लोगों को बताऊँ अब Rohtak pgi वाले यहाँ पे ग्रुप सी बी और सी के सेवा नियम न बनने पर अटकी नई भर्ती है, यानी कि नई भर्तियाँ भी आने वाली हैं, जो कि ये अच्छे से नियम जो इसके हैं, ठीक है, वो अभी तक बने नहीं, तो उसके बेसिस पे अभी डिले है थोड़ा सा। बाकी काफ़ी Vacancies इस सी सी और डी के सी ई टी के बेस पे आने वाली हैं बहुत सारी वैकेंसियाँ। यहाँ पे आप लोगों को बता दूँ, एच एस सी करेगा विश्वविद्यालयों की ग्रुप सी व डी की भर्ती पहले होगी सी ई टी, यानी कि अपनी जो Rohtak pgi की Vacancy है वो भी इसके अंडर में आने की पूरी संभावना है, ठीक है। जो Rohtak pgi की staff nurse की Vacancy आई वो भी पहले सी ई टी क्लियर मांगेगा, उसके बाद वो दोबारा एग्जाम होगा, ठीक है। तो अपना जो फॉर्म है वो डाल लो सी ई टी का, उसकी तैयारी कर दो अभी स्टार्ट। इसके बाद आप लोगों को जो इसका ऑफिशियल नोटिस है वो भी दिखा देता हूँ। इसके अंदर बताया भी है जो HSSC CET है, ठीक है। इसके अंदर जैसे मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट भी दे रखा है, ठीक है। इसके अंदर बाकी यहाँ पे मैं, मैंने अच्छे से पढ़ा था, आप लोग भी देख लेना वीडियो को पॉज करके। तो वहाँ पे बता भी रखा है मेडिकल एजुकेशन, ये सब चीज़ें जो यूनिवर्सिटी वगैरह विश्वविद्यालय वगैरह है, ये सब चीज़ें भी सीईटी के अंडर ही रहने वाली हैं। जो उनकी वैकेंसियाँ निकलेंगे पहले सीईटी क्लियर करना होगा, उसके बाद ही आप लोग उन वैकेंसियों के अंदर अप्लाई करने कर सकते हो, ठीक है। तो अपनी तैयारी अच्छे से कर लो। जो सिलेबस है उसके अंदर Nursing नहीं आएगी सीईटी के अंदर, सिर्फ वही GK math reasoning Hindi English computer और हरियाणा जीके मोस्टली उसके अंदर ज़्यादा रहने वाली है। तो उन सब चीज़ें की अपनी तैयारी है वो कर लो, ठीक है। ऑल द बेस्ट उस चीज़ के लिए। अगर अभी भी आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट डाल सकते हो, ठीक है। Okay, thank you, thank you so much.